अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपसे डिस्कस किया था कि कुरान को ऐसे पढ़ना है और ऐसे समझाना है जैसे कि इसका हक़ है। और अनफॉर्चुनेटली हमारा अलमिया ये है कि हम कुरान को उस तरह से नहीं समझ पाए आज तक जैसा कि इसका ट्रू मैसेज था। और आगे रमज़ान आएगा ना तो आप देखिएगा कि घर घर में कई बार कुरान पढ़ा जाएगा, लेकिन इतनी खूबसूरत आयात हैं जिनका अगर मीनिंग क्लियर हो जाए ना और उस पर एक दफ़ा बंदा अमल करना शुरू कर दे तो आप देखें कि कैसे तब्दील होता है सब कुछ। तो पहली आयत जो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कुरान मजीद की, क्योंकि आजकल मैं सूरह फुस्सिलत की ख़ुद से भी स्टडी कर रही हूँ, तो ये आयत मेरी आंखों के सामने से गुजरी और मैंने सोचा कि I am going to begin the sessions with this verse. और ये इतनी खूबसूरत वर्स है, वर्स नंबर थर्टी और सूरह फुस्सिलत नंबर फोर्टी वन सूरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू RabbunaAllah सुम्मा इस्तक़ामू। अभी हम इस आयत का सिर्फ इतना ही पार्ट लेते हैं क्योंकि इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ गया रब का, और रब का कॉन्सेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है इस आयत का rest of the meaning understand करने के लिए। तो हमने ये देखना है कि रब कौन है। तो इस आयत की ट्रांसलेशन ये है, Certainly those who say our Lord is Allah and then they stand firm on it. और इसका उर्दू में तर्जुमा ये किया जाता है कि बेशक वो लोग जो कहते हैं कि हमारा रब अल्लाह है और फिर वो उस पर मजबूती से जमकर खड़े हो जाते हैं। तो इस हिस्से को पढ़कर लगता है कि जैसे ये कोई बहुत ही ख़ास बात है, कोई बहुत ही एक स्टैंड लेने वाली बात है कि जब आपने RabbunaAllah कह दिया तो फिर अब आपने उस पर मजबूती से स्टैंड भी लेना है। इस बात से हमारे जहन में क्या चीज़ आती है? क्या RabbunaAllah कहकर उस पर स्टैंड लेना ये है कि मैंने नमाज में इस आयत को पढ़ा और कहा कि मेरा रब अल्लाह है, ठीक है, इस आयत का मतलब है, वाज़ेह है, और फिर मैंने नमाज में क़याम किया, सुम्मा इस्तक़ामू, ये क़याम हो गया, या इस्तिक़ामत मैं इस पर खड़ी रही हूँ और फिर जी बस जाए नमाज फोल्ड किया और बाहर आ गए। या फिर ये कुछ प्रैक्टिकल करने की बात है, कुछ एक्शन लेने की बात है और इस पर स्टेडफास्टली कैसे खड़े हुआ जा सकता है। तो इस सारे चीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए हमने ये सोचना है कि RabbunaAllah से क्या मुराद है। पहले इसके लिटरल मतलब पे आते हैं। रब का मतलब होता है Lord Sustainer, नरिशर, यानी कि किसी किसी चीज़ का या कुछ वसाइल, किसी वसाइल का ओनर, मालिक, पालने वाला, नशो नुमा करने वाला, बढ़ावा देने वाला। तो अगर कोई मालिक किसी की नशो नुमा करेगा तो उस नशो नुमा के लिए उसके पास वसाइल भी होंगे और ज़ाहिर है कि वो वसाइल उसके अपने होंगे, वो कहीं से लूट मार करके ना लाया हो ने, उसने कोई नाजायज़ तरीके से किसी और के वसाइल पे कब्ज़ा ना किया हो या उसने लोगों को उनके हक़ से महरूम करके वो वसाइल जमा ना किए हों और फिर उनका मालिक बन बैठा और कहे कि अब मैं तुम लोगों का रब हूँ, लॉर्ड हूँ। तो ये मालिक जो वसाइल से हमारी नशो नुमा करता है वो है रब, सिर्फ़ और सिर्फ वो रब है। तो ये हक़ है। हक़ होता है जो सच्ची बात हो और जिसके ऊपर दो और दो और चार की तरह वो बिल्कुल वाज़ेह हो। लेकिन अगर कोई और उठकर कहे कि मैं हूँ रब क्योंकि मैं इन सब वसाइल का मालिक हूँ, तो वो होगा बातिल, वो होगा फेक रब, फॉल्स लॉर्ड। तो कुरान में हमें दो जगहों पर ऐसी एग्जाम्पल्स नज़र आती हैं कि जहाँ पर बादशाहों को रब से मंसूब किया जाता था। एक है फ़िरौन जो कहता था अना रब्बुकुमुल आला, वो लोगों से ख़ुद मनवाता था कि मैं रब हूँ। क्यों? क्योंकि उसने जबरी तौर पर ज़मीनों पर, इवन लोगों की ज़िंदगियों पर कब्ज़ा किया हुआ था। और दूसरी एग्ज़ाम्पल हमें मिलती है सूरह यूसुफ़ में, जब वो बादशाह का ख्वाब की ताबीर बताते हैं और वो बंदा उनको दोबारा से लेने आता है बादशाह के हुक्म पर, तो वो कहते हैं कि जाओ अपने बादशाह को जाकर, जो कि फ़ॉल्स रब था, जाओ अपने रब से जाकर ये कहो कि पहले मेरा केस डिसाइड करे। तो ये दो एग्ज़ाम्पल्स हैं दुनियावी रब, जो कि आदमी थे लेकिन अपने आप को इतना हाई लेवल पर ले जाकर उन्होंने बिठाया और लोग फिर ज़ाहिर है उनके सामने झुकने पर मजबूर हो जाते हैं। लेकिन हमने अपने दिल में पहले ये बात और अपने दिमागों में बिल्कुल क्लियर कर लेनी है कि रब और कोई नहीं है सिवाय उस रब के जो रब्बुल आलमीन है, जिसने तमाम जहानों को क्रिएट किया है, हमें पैदा किया है और हमारे लिए सारे वसाइल उसने पैदा किए हैं। तो अगर ये कॉन्सेप्ट दिल में आपके क्लियर हो गया ना कि ये जो सामने हमारे कोई भी हो, कोई भी हाकिम वक्त हो, आपको अगर वो अपनी धौंस जमाने के लिए ये सर चढ़ के बोल रहा हो कि मैं मालिक हूँ यहाँ का, मैं रब हूँ, कोई लैंड लॉर्ड, कोई फ्यूडल लॉर्ड, कोई भी आपके जहन में जो आए जो कि ग्रैबर होते हैं, जैसे लैंड ग्रैबर है या उसने वसाइल पे कब्ज़ा किया हुआ है, और अगर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर है ना कि ये कब्ज़ा नाजायज़ है, ये रब नहीं हो सकता, रब सिर्फ अल्लाह की ज़ात है।
तो आपका उस बंदे से डर खौफ ख़त्म हो जाएगा। और ये कुरान का इजाज़ है कि वो इंसान को निडर बनाता है, आप में करेज पैदा करता है। और अगर आपको कोई ये दलील पूछे ना कि ये ये सारे वसाइल तुम कैसे कह सकते हो कि ये बाकी सब लोगों के भी हैं, ठीक है, जिस बंदे ने बड़ी मेहनत की है या बड़ा मार धाड़ करके अपने लिए सब कुछ इकट्ठा कर लिया है तो ये उनका लीगल ओनर भी है। तो आपके सामने ये आयत है सूरह अल आराफ़ की आयत नंबर टेन, वलक़द मक्कन्नाकुम फ़िल अर्दी वजअलना लकुम फ़ीहा मआयिशा क़लीलन मा तशकुरून। तो इसमें ये जो वर्ड है वजअलना लकुम, तुम सब के लिए, ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट वर्ड है। इस आयत का की ट्रांसलेशन ये है, and surely we gave you authority on the earth and appointed for you, for you, for that means लकुम, it is a plural, ये ये सब के लिए है, तुम सब के लिए। Therein provisions, little thanks do you give. यानी इस अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यकीनन तुम्हें हमने ज़मीन में बसाया और फिर उसमें तुम्हारे लिए, तुम सब लोगों के लिए मुआश के ज़रिए पैदा किए, लेकिन तुम लोग कम ही शुक्र करते हो। तो ये आयत हमारे पास दलील है। और इस तरह की एक और आयत भी आती है कुरान में कि मुआश के ज़राए सब के लिए हैं, ये मिनरल रिसोर्सेज, ये वाटर रिसोर्सेज, ये लैंड रिसोर्सेज, हर तरीके के जो भी इंसान की नशो-नुमा के ज़राए हैं वो सब इंसानों के लिए खुले रहने चाहिए। लेकिन आज हम क्या देखते हैं कि दुनिया के सिर्फ एक या दो परसेंट लोग हैं जो इन सब वसाइल पे कब्ज़ा किए बैठे हैं और बाकी दुनिया भूख प्यास से मरती है, तड़पती है। दुनिया के लोग, कई मुल्क हैं जो कि महरूम हैं इन वसाइल से। तो ये unequal unjust distribution of resources है जो कि अल्लाह ताला की मशीयत के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। और अगर ये कॉन्सेप्ट्स हमारे क्लियर हों तो ही हम इन चीज़ों के बारे में फिर कुछ अमली तौर पर कर सकेंगे, कोई एक्शन ले सकेंगे। लेकिन अभी इसलिए मेरा सारा ज़ोर यही होगा कि हम पहले अपने आ, अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करें। और I hope कि आपको रब की समझ आई होगी कुछ ना कुछ। और अगर फिर भी कुछ जहन में सवाल हों तो you are more than welcome to write them in the comments and I will be happy to discuss them with you. इसी आयत को हम कंटिन्यू करेंगे अपने नेक्स्ट क्लिप में इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।